Hello friends, about Hindi YouTube channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम है संतोष बुड़ाकोटी। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आप ऑफिस में होते हैं या किसी इंटरव्यू में गए हुए होते हैं तो आपका जो बॉस होते हैं वो आपको कुछ कहते हैं, लेकिन आप वो इतना फास्ट में कोई इंटरव्यू है तो आप उसको उसी समय टाइप नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप उस ऑडियो को रिकॉर्ड कर देते हैं तो बाद में जा कर के आप उस ऑडियो को टाइप कर सकते हैं। चाहे तो आप कीबोर्ड के थ्रू टाइप कर सकते हैं कि उस ऑडियो को सुन करके और टाइप करके, लेकिन कीबोर्ड के थ्रू टाइप करने में बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाता है। और नॉर्मली होता क्या है कि हमें वही ऑडियो बार बार सुनना पड़ता है, क्योंकि हमारी जो टाइपिंग स्पीड होती है वो इतनी फास्ट नहीं होती है और जो बोलने वाला जो स्पीकर होता है वो बहुत फास्ट बोलता है। तो कई बार हम इस टाइप से जो ऑडियो है उसको प्रॉपर वे में टाइप नहीं कर पाते, हमें बार बार उसको वापस रिमाइंड करना पड़ता है, फिर सुनना पड़ता है, फिर टाइप करना पड़ता है, फिर से सुनना पड़ता है, फिर टाइप करना पड़ता है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास कोई भी ऑडियो फाइल है तो आप उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत टाइम से मैं चेक कर रहा था कि कोई सॉफ्टवेयर ऐसा है जो ऑडियो फाइल को कन्वर्ट कर दे। काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर मैंने चेक किए लेकिन वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे थे। जो आज जिस सॉफ्टवेयर के बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूँ वो सॉफ्टवेयर आपका प्रॉपर काम करेगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। जिस सॉफ्टवेयर के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ उसमें आपको सिर्फ ऑडियो को अपलोड करना है और उसके बाद सीधे आप उसको टेक्स्ट फॉर्मेट में ले सकते हैं। यहाँ तक कि इसमें यह फैसिलिटी भी है कि अगर दो लोग आपस में बात कर रहे हैं तो वो कन्वर्सेशन को भी रिकॉर्ड करेगा और पहले वाले को स्पीकर फर्स्ट और सेकंड को स्पीकर सेकंड के नाम से शो करेगा। वहाँ पे आपको पता चल सकता है कि कौन से वाले स्पीकर ने क्या बात कही है, तो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो आइए चलिए देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम को ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पे हम गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे अगर आप गूगल क्रोम को देखें, ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको लिखना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑनलाइन। ये माइक्रोसॉफ्ट का ही फीचर है जो कि आपके पास अभी ऑनलाइन अवेलेबल है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे टाइप किया हुआ है। अगर आप यहाँ पे टाइप करेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑनलाइन तो आपका ऑफिस लाइव डॉट कॉम करके हो जाएगा। आप वहाँ पर जा कर के लॉग इन करके उसको वर्ड को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले से एक फ़ाइल ओपन किया हुआ है। इस फाइल के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। यहाँ पे मैंने फ़ाइल ओपन किया हुआ है। फ़ाइल ओपन करने के बाद अगर होम टैब में अगर आप देखते हैं तो होम टैब में यहाँ पे लास्ट में आपको डिक्टेट का ऑप्शन आता है। डिक्टेट का ऑप्शन में क्या होता है कि आप जो बोलते हैं वही टाइप हो जाता है। लेकिन जब अभी मैंने वही बात कही थी कि जब इंटरव्यू हो रहा होता है या कोई आपके बॉस कुछ बोलते हैं या उसको कोई ऑडियो आप रिकॉर्ड कर लेते हैं तो उसको कैसे करना है, तो ये जो डिक्टेटर है वो सिर्फ आप लाइव उसी समय बोल करके उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बारे में भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।
फिलहाल इस बारे में मैं आप ट्रांसक्राइब के बारे में बताता हूँ। तो जैसे ही ये एरो का निशान है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एक ऑप्शन आएगा ट्रांसक्राइब। ट्रांसक्राइब पे क्लिक करने के बाद ये राइट साइड में आपका ये ट्रांसक्राइब ऑप्शन ओपन हो गया है। यहाँ पे अगर स्टार्ट रिकॉर्डिंग, आप डायरेक्टली यहाँ पे रिकॉर्ड करके और उसके बाद उसको ट्रांसक्राइब कर सकते हैं। और ऑडियो अगर आपके पास ऑलरेडी है जिसके हम अभी तक बात कर रहे थे, आप इस ऑडियो को अपलोड करके यहाँ से ट्रांसक्राइब कर सकते हैं। तो हम टेस्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप में एक ऑडियो सैंपल फाइल रखी हुई है दो, ये एक इंग्लिश में है एक हिंदी में है। पहले हम इंग्लिश वाला स्टार्ट करेंगे। इंग्लिश वाली फाइल को, ऑडियो को मैंने अपलोड कर दिया है। चाहे तो आप वन ड्राइव में जाकर के इस फाइल को रख सकते हैं और वहाँ से डायरेक्ट इसको इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने लोकल कंप्यूटर से इसको इंस्टॉल किया है। यहाँ पे जो ऑडियो फाइल है वो अपलोड हो रही है और लगभग 70-80% अपलोड हो गई है। कुछ ही सेकंड में ये फाइल पूरी अपलोड हो जाएगी। तो उसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या ट्रांसक्राइब हुआ है। इसको देखने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने क्या टेक्स्ट ट्रांसक्राइब किया है। तो यहाँ पे मैंने जो टेक्स्ट इंग्लिश में ट्रांसक्राइब करने के लिए ऑडियो रिकॉर्ड किया था वो ये वाला है। Hello friends, welcome to About Hindi. My motive behind creating this channel was to make easy to understand tech video in Hindi, and I understand I wanted each and every individual whoever is interested in technology to be able to understand it in the easiest possible way. ये सिर्फ इतना मैंने ऑडियो रिकॉर्ड किया था और अभी हम यहाँ पे चले जाते हैं। यहाँ पे ये आपका ऑडियो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो चुका है। देखते हैं कितना हुआ है। Hello friends, Hello friends, ये फ्रेंड्स हो गया है। थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है, Hello friends की जगह फ्रेंड्स हो गया। Welcome about Hindi, welcome about, welcomed हो गया है। वेलकम्ड, यहाँ पे मैंने welcome कहा था, सिर्फ वेलकम्ड हो गया। About Hindi, my motive behind creating this channel was to make easy to understand tech video in Hindi, and I wanted each and every individual whoever is interested in technology to be able to understand it in the easiest possible way. तो यहाँ पे हमारा 95 या 96% का जो टेक्स्ट है, ऑडियो है, वो टेक्स्ट में कन्वर्ट सही सही हो गया है। इसमें से हमें सिर्फ कुछ ही चीज़ें हैं जो हमें चेंज करना है, तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे अब मैंने जैसे कहा था कि first speaker and second speaker, तो यहाँ पे अभी इसने डिटेक्ट किया है वो सिर्फ फर्स्ट स्पीकर डिटेक्ट किया हुआ है क्योंकि ये मैंने ही अकेले ने कहा है। तो यहाँ पे हम इसको एडिट भी कर सकते हैं। एडिट, यहाँ पे मैं इसको फ्रेंड्स कर देता हूँ। ओके, welcome की जगह welcome कर देता हूँ। और बाकी सारा जो टेक्स्ट है वो बिल्कुल सही सही कन्वर्ट हुआ है। तो यहाँ पे ये बहुत ही ईजीएस्ट वे है और इससे हमारी जो लाइफ है बहुत ईजी हो सकती है अगर आप इस तरह का इस वाले सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का ये ऑनलाइन वर्जन में है, ऑफलाइन वर्जन में हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये आ जाए। तो यहाँ पे ये ऑडियो अपडेट हो गया है और टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया है। अब हम इसको अगर यहाँ पे वर्ड की फाइल में चाहते हैं कि इसको ऐड करना तो हम यहाँ से प्लस के निशान पे जा करके ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका टाइमिंग सेकंड्स भी शो कर देगा। अगर आप चाहें तो यहाँ पे इसको ऑडियो को सुन सकते हैं।
Hello friends, welcome to About Hindi. My motive behind creating this channel was to make it.
तो इस तरह से हम इस ऑडियो को दोबारा सुन करके अगर कहीं पे कुछ करेक्शंस करने हैं तो उन करेक्शंस को हम कर सकते हैं। इसके अलावा अभी मैंने सिर्फ एक ही पोर्शन जो था वो सिर्फ Hello friends को ही अपडेट किया था। हम चाहें तो ऐड ऑल टू डॉक्यूमेंट, जो जितना भी ट्रांसक्राइब है, अगर कोई 15 मिनट का है, कोई 20 मिनट का ऑडियो है, तो उसको हम एक ही बार में ऐड कर सकते हैं। और इंडिविजुअल अगर सेक्शन आप चाहते हैं तो वो जिस तरह से मैंने किया है आप उस तरह से उसको कर सकते हैं। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए और यहाँ पे ऐड टू ऑल को। तो इस तरह से आप यहाँ पे देखेंगे कि कौन से सेकंड में किसने क्या कहा है तो वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से आप ट्रांसक्राइब जो है वो जो टेक्स्ट ऑडियो है उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑडियो को ट्रांसक्राइब कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आपका यहाँ पे जो ऑडियो फाइल है उसका लिंक भी यहाँ पे दिया गया है। अगर आप इस पर माउस को लेकर के जाएंगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि ये फाइल कहाँ पे रखी हुई है। तो ये हमारा जो वन ड्राइव है वहाँ पे सेव हो गई है। तो इस तरह से हम और किसी भी ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑडियो को ट्रांसक्राइब कर सकते हैं। लेकिन एक ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो ऑप्शन है ये अभी सिर्फ ऑफिस 365 के प्रीमियम वर्जन में ही अवेलेबल है। अगर आप लॉगिन करके फ्री अकाउंट में लॉगिन करके अगर जाते हैं तो ये ट्रांसक्राइब काम नहीं करता। जो डिक्टेट है वो काम करता है, लेकिन ट्रांसक्राइब का ऑप्शन जो है वो फ्री वाले वर्जन में काम नहीं करता। तो इसके लिए आपको प्रीमियम वर्जन आपको लेना होगा, या आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के नाम पे उसको ले सकते हैं और कुछ टाइम के लिए ट्रायल के लिए यूज़ कर सकते हैं और अपना जो भी आपको टेक ऑडियो है उसको ट्रांसक्राइब कर सकते हैं।
अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। अगर आपने ये सॉफ्टवेयर यूज़ किया तो यूज़ करने के बाद आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि उसका क्या रिजल्ट रहा, और अगर आप अदर लैंग्वेज में भी इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसको भी करके देखें, एग्जाम्पल एक्सपेरिमेंट करके देखें। मुझे लगा कि आप लोगों को यह वीडियो बताना बहुत ही ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों का काम आसान हो सकता है और अगर आप लोगों का काम आसान हुआ हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।